तो दोस्तों एक बार फिर से आप सबका इस नई वीडियो में स्वागत है और आज की ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा शानदार होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में ये जो भी आपको दिख रहे हैं Myself, Himself, Ourselves, Themselves, Yourselves, Herself और इस तरह के जितने भी वर्ड्स हैं उन सब के मीनिंग विद एग्जाम्पल आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। और ये वीडियो spoken english के लिहाज से बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आप इसको लास्ट तक देखना, आज आपकी English डेफिनेटली इंप्रूव हो जाएगी और आज आपका डाउट इस तरह के सभी वर्ड्स से बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना खराब करते हुए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो देखिए सबसे पहले देखिए हम जिन भी वर्ड्स को यूज करेंगे उनके बारे में मैं आपको बता देता हूं। तो देखिए जो भी आपके वर्ड है our self, your self, him self, यदि इनको आप सब्जेक्ट के बाद लगाएंगे, इनकी सब्जेक्ट प्लस वर्ड, तो इनका जो मीनिंग है वो निकलेगा कि आप खुद अपने लिए कुछ भी कर रहे हैं वो अपने लिए कर रहे हैं। तो अपने आप को ज्यादा जो है एम्फेसाइज करने के लिए, अपने आप को ज्यादा महत्व देने के लिए आप इनको सब्जेक्ट के बाद यूज करेंगे। और यदि आप अपने आप को ज्यादा महत्व नहीं देना चाहते हैं तो आपको इन्हें ऑब्जेक्ट के बाद यूज करना है। बस इतने याद रख लीजिए, इससे ज्यादा आपको कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं है, वरना आप कंफ्यूज हो जाएंगे। अब ज्यादा टाइम ना खराब करते हुए आगे बढ़ते हैं अपने लेसन में। तो देखिए सबसे पहला है Himself. Himself, Himself का मतलब होता है वह खुद, यानी कि हम किसी पुरुष के मेल के बारे में बात कर रहे हैं कि वह खुद के लिए कुछ करेगा। तो यहां पर देखिए सबसे पहले सेंटेंस और उसके बाद आपको यानी कि ऑब्जेक्ट के बाद आपको अपना वर्ड लगाना है। ये Himself है जो, देखिए एग्जाम्पल, वह वहां खुद जाएगा, तो इसकी English बनेगी he will go there by Himself, यानी कि वह वहां खुद जाएगा। नेक्स्ट देखिए वह उसने खुद किया, यानी कि he did that by Himself. तो अब यहां पर देखा कि आपने हमने इसे ऑब्जेक्ट के बाद यूज किया है Himself को यहां पर। अब देखिए नेक्स्ट देखते हैं हम Ourselves. Ourselves का मतलब होता है हम खुद, यानी कि हम खुद, हम स्वयं, या फिर हम जितने भी लोग हैं हम सब खुद। तो ये जो Ourselves है ये आपका जो है प्लूरल के लिए यूज होगा, जहां पर दो या दो से ज्यादा जो है चीजों को, दो से ज्यादा पर्सन्स को आप दिखाना चाहते हैं। तो यहां पर हम आफ्टर के बाद जो है यानी कि सब्जेक्ट के बाद जो है अपने वर्ड को यूज करेंगे। देखिए हम खुद चले जाएंगे, यानी कि हम बहुत सारे लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं और कोई हमसे बोल रहा है कि मैं तुम्हें छोड़ा हूं, तो आप बोले नहीं हम खुद चले जाएंगे, यानी कि आपने अपने आप पर जितने भी आप लोग बैठे हैं उन सब के ऊपर फोकस करके महत्व देके ये वाक्य बोला है कि हम खुद चले जाएंगे अपने आप, हमें किसी की जरूरत नहीं है। यानी कि जब आप कुछ अपने लिए करते हैं या फिर अपने आप पर डिपेंड होने के लिए कोई वाक्य बनाते हैं तो उसमें आप सब्जेक्ट के बाद जो है इस वर्ड को लगाते हैं। जैसे कि We ourselves Will go there, यानी कि हम खुद चले जाएँगे, हम खुद वहाँ चले जाएँगे। तो इसमें आपको Ourselves का यूज करना है। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमने बोला था वह वहाँ खुद जाएगा, यानी कि he will go there by himself. हमने इसमें जो है ज्यादा महत्व नहीं दिया, ज्यादा जोर नहीं दिया कि भाई वह खुद ही जाएगा, हो सकता है कोई और भी उसके साथ जा सकता है, लेकिन हमने तो बोल दिया भाई वहाँ खुद जाएगा, लेकिन इसको आपने इस तरह से बोला he will go there by himself. और यहाँ पर हमने बोला we ourselves will go there, यानी कि हमने खुद पर जोर देकर बोला। तो आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट देखिए, हम खुद देखेंगे, तो इसकी English बनेगी we ourselves will watch. तो इस तरह से हम खुद देखेंगे, कोई और को या फिर किसी और को भेजने की जरूरत नहीं, हम खुद वहाँ जाकर देखेंगे। तो हमने अपने आप को महत्व देते हुए ये वाक्य बोला है कि हम खुद देखेंगे, we ourselves will watch, तो इस तरह से बोलेंगे। नेक्स्ट देखिए, Myself. Myself का मतलब होता है खुद, मैं, मैं खुद या फिर स्वयं, यानी कि मैं खुद ही जो कुछ करूँगा मैं खुद करूँगा। ये जो Myself है ये आपका सिंगुलर के लिए यूज होगा, यानी कि आई के बदले Myself यूज होगा। देखिए, मैंने ये अपने लिए किया, I did it for myself, यानी कि मैंने यह खुद के लिए किया। नेक्स्ट देखिए, मैं खुद, मैंने खुद उसे देखा, आई Myself सा दैट। अब यहाँ पर देखिए मैंने दोनों को मिक्स कर दिया जिससे कि आपको कंफ्यूजन ना हो। यहाँ पर लिखा हुआ है मैंने खुद उसे देखा, यानी कि कोई आदमी जा रहा था और आप बोल रहे हैं कि किसी ने उसे देखा, आप वो ये भी तो बोल सकते थे कि मैंने उसे देखा, लेकिन आपने बोला मैंने खुद उसे देखा, यानी कि आप खुद इस चीज के गवाह हैं कि आपने उसे देखा है कहीं पर जाते हुए। तो आई Myself सा दैट, यानी कि आपने खुद को बताकर इसमें इस सेंटेंस को और ज्यादा मजबूत कर दिया है। यदि आप बोलते कि मैंने उसे देखा तो इसमें ज्यादा जो है मजबूती नहीं दिखती, लेकिन अब आपने बोल दिया कि मैंने खुद उसे देखा, यानी कि यहाँ पर आपने सेंटेंस को बहुत ही ज्यादा मजबूत कर दिया है क्योंकि खुद आप उसके गवाह बन गए हैं। लेकिन ऊपर वाला जो सेंटेंस है मैंने ये अपने लिए किया, यानी कि I did it for myself. अब मान लीजिए कुछ ऐसा काम है जो कि आप अपने लिए कर रहे थे, लेकिन आपसे वो आधा अधूरा हुआ, लेकिन बीच में आके किसी और ने कर दिया, यानी कि अब इसमें क्या है, आप उससे बोल रहे हैं कि I did it for myself, यानी कि यह मैंने अपने लिए किया या फिर मैं कुछ काम अपने लिए कर रहा था, तुमने इसे क्यों बिगाड़ दिया। तो इस तरह से आपने ज्यादा जो है जोर नहीं दिया, लेकिन बिगड़ गया तो बिगड़ गया। लेकिन यहाँ पर निचले वाले में आप खुद पर जोर दे रहे हैं, तो आपको समझ में आया होगा। Myself यानी कि खुद के लिए मैं, यानी कि आई, आई के विपरीत में आपको Myself यूज करना है। खुद, मैं, मैं खुद, स्वयं, इन सभी वाक्यों को जो है Hindi से English में बनाने के लिए। नेक्स्ट देखिए, यदि अभी तक आपने हमारी बुक्स को डाउनलोड नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाकर आप उन्हें डाउनलोड कर सकते हैं। ये कंप्लीट पैक है English Grammar का।
नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट हमारा Themselves. Themselves का मतलब होता है वे खुद, वे स्वयं, वे अपने आप। यानी कि कई बार आप ऐसे सेंटेंसेस बोलते हैं ना, वे खुद चले जाएंगे, वे खुद देख लेंगे, वे अपने आप चले जाएंगे, वे स्वयं देख लेंगे, यानी कि Themselves. अब यहां पर हम इसे सब्जेक्ट के बाद जो है लगाकर देखेंगे। देखिए वे अपने आप कर लेंगे, यानी कि हमने जो काम है वो उनके ऊपर छोड़ दिया, वे अपने आप कर लेंगे, यानी कि सारा बोझ हमने उन व्यक्तियों के ऊपर डाल दिया। अब ये जो Themselves है ये आपका प्लूरल है। देखिए दे Themselves will do, यानी कि वे अपने आप कर लेंगे, वे खुद कर लेंगे, वे स्वयं कर लेंगे। तो इस तरह का भाव निकलेगा। वो अपने आप आते हैं, यानी कि हम उन्हें नहीं बुलाते, वो अपने आप आते हैं, वो अपने आप आ जाते हैं। तो इस तरह का सेंस निकलेगा। English बनेगी दे Themselves कम, यानी कि वे अपने आप आते हैं, कोई उन्हें बुलाने नहीं जाता। तो Themselves का कुछ इस तरह का मीनिंग निकलता है, वे खुद, वे स्वयं, वे अपने आप। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारा Itself. Itself का देखिए क्या मतलब होता है। Itself का मतलब होता है कि जब कोई चीज खुद हो जाती है, अपने आप हो जाती है, स्वयं ही हो जाती है, या फिर कोई काम स्वयं के लिए होता है, खुद के लिए होता है। लेकिन जो इट है आपका, ये आपका निर्जीव वस्तुओं के लिए यूज होगा, सजीव वस्तुओं के लिए ये यूज नहीं होगा। जैसे कि टेबल, मेज, ये आपकी निर्जीव हैं और हम ह्यूमन बींग्स जो कि सांस लेते हैं, हम आपके निर्जीव हैं, सॉरी सजीव हैं। तो देखिए इसमें हम सेंटेंस के बाद लाएंगे, यानी कि ऑब्जेक्ट के बाद। Itself का मतलब होता है खुद या फिर स्वयं। देखिए यह अपने आप हुआ, it happened by Itself, यानी कि यह अपने आप हुआ, इसे किसी ने किया नहीं है। नेक्स्ट देखिए यह खुद आता है, यानी कि कोई ऐसी चीज है, यानी कि मान लीजिए कि टंकी में पानी है, जैसे आपकी वाटर सप्लाई में से पानी खुद ही तो आता है, तो आप बोलोगे कि यह खुद आता है, यानी कि यह पानी खुद आता है। तो आप बोल सकते हो it comes Itself, यानी कि यह अपने आप ही आ जाता है, हम इसे नहीं बुलाते। तो इस तरह का कुछ सेंस इससे निकलता है Itself से, यानी कि खुद या फिर स्वयं। नेक्स्ट है Herself. Herself का मतलब होता है, आप इसे फीमेल के लिए यूज करते हैं, किसी लड़की के लिए, किसी स्त्री के लिए। इसकी देखिए Hindi क्या होती है, वह खुद, वह स्वयं, यानी कि वह लड़की या फिर वह स्त्री अपने आप। इसमें देखिए सब्जेक्ट के बाद यूज करेंगे, वह खुद वहां जाती है, सी Herself गोज there, यानी कि वह खुद वहां जाती है, उसे कोई बुलाने नहीं जाता। आप बहुत ज्यादा कंफ्यूज होंगे कि कहीं पर हमने पीछे लिख दिया, कहीं पर आगे, आप कहीं पर भी लिख दीजिए। आप बस इतना बात याद रखिए, यदि आप खुद के लिए बताना चाहते हैं भाई मैं खुद, यानी कि मैं अपने आप अपने दम पर सब कुछ कर रहा हूं, अपने दम पर या फिर अपने लिए सब कुछ कर रहा हूं, तो आप सब्जेक्ट के बाद Himself, Herself, Myself, Themselves, इन सबको लगा दीजिए। यदि आप इस चीज पर जोर नहीं देना चाहते, सिर्फ आप काम पर जोर देना चाहते हैं कि भाई ये मैंने अपने लिए किया, तो आपने काम पर जोर दिया। यदि आप काम पर जोर देना चाहते हैं तो आप ऑब्जेक्ट के बाद लगा दीजिए। बस इतने याद रखिए, ज्यादा कंफ्यूज मत होइए। नेक्स्ट देखिए, वह खुद वही चाहती है, यानी कि जो हम कर रहे हैं या फिर जो वो कर रही है वो खुद चाहती है कि वही हो।
यानी कि she herself want, she herself wants that, यानी कि वह खुद वही चाहती है। तो इस तरह का सेंस निकलेगा। नेक्स्ट है your self. Your self का मतलब होता है तुम, तुम खुद, आप खुद। ये your self है, ये सिंगल के लिए यूज होगा। देखिए सेंटेंस के बाद यूज करेंगे इसे हम इसे, यानी कि ऑब्जेक्ट के बाद। आप वह खुद करें, you do that yourself, यानी कि आप वह खुद करें। नेक्स्ट देखिए, तुम खुद वहां जाओगे, you go there yourself. ये देखिए Hindi में देखने में तो आपको एक जैसे लगेंगे, ये जो Hindi है Hindi में देखने में आपको एक जैसे लगेंगे, लेकिन जब आपकी English को देखोगे तो आपका कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। आप Hindi को छोड़िए, English पर ध्यान दीजिए कि English में हम इनको किस तरह से बना रहे हैं। तो कई बार ऐसा होता है कि Hindi में कोई वाक्य समझ में नहीं आता, तो आप अपने सामने वाले को English में बोल दीजिए, यदि उसको English आती है तो फट जैसी समझ जाएगा कि आपने जोर किस पर दिया है, सब ऑब्जेक्ट पर दिया है या फिर सब्जेक्ट पर दिया है। इस तरह से आप बोलेंगे तुम खुद वहां जाओगे, you go there yourself. तो इस तरह से आप इसे यूज करेंगे। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट हमारा your selves. Your selves मैंने आपको बता दिया था कि मतलब जब हम दो से ज्यादा लोगों के बारे में बात करते हैं और सेंस निकलता है आप सब खुद, आप लोग खुद, आप सभी अपने आप करोगे, कोई भी कार्य जो भी करोगे अपने आप करोगे, खुद करोगे। देखिए तुम सब यह अपने आप हल कर लोगे। हल का मतलब है कोई क्वेश्चन वगैरह होगा वो सोल्व करना है, तो इसकी English बनेगी you will solve this yourselves. तो इस तरह से बोल सकते हैं। आप सब कुछ, आप सब खुद आ गए, यानी कि आपको कोई लेने नहीं आया, आप खुद आ गए, तो आप बोलोगे you came yourselves. तो इस तरह से आप बोल सकते हैं। तो आपको आशा, मुझे आशा है कि आपको ये सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। यदि आपको इनमें कहीं पर डाउट लगता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, और यदि आपको किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहिए वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और वीडियो आपको कैसी लगी है जरूर बताइएगा, और बुक का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, और एक अच्छा सा कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.